हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी गवर्नमेंट के EV subsidy portal की। जी हाँ, यूपी गवर्नमेंट ने एक EV subsidy portal शुरू किया है आज से, जहां पर जाकर आप अपनी ईवी की सब्सिडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने 2022 अक्टूबर के बाद ईवी खरीदी है तो आप, चाहे वो टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है, तो आप इस पोर्टल पर जाकर सब्सिडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको अभी तक सब्सिडी नहीं मिली है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, मैं पूरा प्रोसेस इसमें डिटेल में बताऊंगा। मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं और अगर कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो वेबसाइट है या ये जो ऑनलाइन पोर्टल है ये सिर्फ अभी यूपी यानी उत्तर प्रदेश के लिए है। तो आपके कोई जानने वाला है, अगर आप खुद उत्तर प्रदेश में रहते हैं और ईवी बायर हैं तो ये आपके काम की चीज़ है। पोर्टल का जो URL है वो मैं आपको बता देता हूँ, upevsubsidy.in। ऊपर आप एरो जहाँ पर है वहाँ देख सकते हैं upevsubsidy.in। यहाँ पर आपको जाना है। ध्यान रखना ये लॉक सिंबल बहुत ज़रूरी है। जैसे ही इस तरीके की कोई नई योजना आती है तो उससे रिलेटेड
एक पोर्टल बना दिए जाते हैं
जो URL
website का, यानी कि जो एड्रेस
है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है ताकि आप वहाँ से जाकर भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। अब इसमें अप्लाई करने से पहले कुछ चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, तभी आप इसको अप्लाई करने के प्रोसेस शुरू करना। पहला, आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर, इंजन नंबर के 5 डिजिट और ये सारी डिटेल जो व्हीकल की डिटेल है, बेसिकली आरसी आपके पास है तो काम हो जाएगा। आपके पास अपना एक डिजिटल फ़ोटो होना चाहिए, एक कैंसिल चेक की या अपनी पासबुक की फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए और आपके पास आपका आधार नंबर और उससे जुड़ा मोबाइल नंबर होना चाहिए। साथ ही साथ ये सारी चीज़ें, यानी कि आपके जिस नंबर से गाड़ी रजिस्टर्ड है उसी व्यक्ति को ये एप्लीकेशन अप्लाई करनी है, यानी बैंक अकाउंट में भी नाम सेम होना चाहिए। सारी जगह वही व्यक्ति करेगा जो कि जिसके नाम पे आपने वाहन पोर्टल में डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, वही नंबर वही नाम सब कुछ मैच होना चाहिए, तभी एप्लीकेशन अप्रूव होगी। एप्लीकेशन के 4 स्टेप हैं। सबसे पहला स्टेप है एप्लीकेंट लॉगिन।
आपको यहाँ पर जाकर सबसे पहले लॉगिन
करना होगा। लॉगिन का प्रोसेस भी बहुत आसान है, मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपको जाकर के इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप इसे एक्सेप्ट करेंगे। आपको अपना vehicle number, last 5 digit chassis number के और मोबाइल नंबर डालना होगा और उसके बाद आपको सेंड OTP पर क्लिक करना होगा। याद रखना है जो आपने अपनी RC में नंबर दिया है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ देना है। जब यहाँ सेंड OTP करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP आ जाएगा। आप OTP जब यहाँ पर भेजेंगे तो आपको एक सक्सेस विंडो दिखाई देगी, यानी कि एक सक्सेस आ जाएगा और आपको एक पासवर्ड आपके मोबाइल पर आ जाएगा। पासवर्ड आने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करके आप यहाँ पर लॉगिन विद पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। आपको अपना व्हीकल नंबर और जो फर्स्ट टाइम आपको पासवर्ड आया है उससे आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको एक स्क्रीन आएगी जहां पर आपको अपना पासवर्ड चेंज करना होगा। पासवर्ड चेंज करने के बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर 4 सेक्शन दिखाई देंगे। मैं बता देता हूँ, 4 सेक्शन में पहला सेक्शन आपके पर्सनल डिटेल का होगा, दूसरा सेक्शन आपके व्हीकल की डिटेल का होगा और तीसरा सेक्शन बैंक अकाउंट का और चौथा फाइनल होगा।
तो चारों सेक्शन का मैं आपको पेज भी दिखा देता हूँ किस तरीके होगा और क्या क्या उसमें आपको जानकारी देनी होगी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस भी इसी वेबसाइट पर पोर्टल पर जाकर चेक कर सकते हैं। अप्रूव होने के 3 दिन के अंदर अंदर आपको सब्सिडी आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं व्हीकल नंबर और चेसिस नंबर डालकर आप एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आप जो है एप्लीकेशन में जो 4 स्टेप है वो आप पूरे कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको कुछ स्क्रीन्स दिखा देता हूँ। लॉगिन करने के बाद पहला पेज कुछ इस तरीके से होगा, जैसे आप देख सकते हैं पर्सनल डिटेल, जहां पर आपको अपना एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट करना है। जीएसटी अगर आपने फर्म के नाम पर लिया है तो जीएसटी वाली सेलेक्ट करेंगे। इंडिविजुअल करना है तो आप पर्सनल इस पर इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। आपको अपना नाम जो आपने आरसी में दिया है, father's name, email ID, mobile number, date of birth, address, ये सारी जानकारी देनी होगी। याद रखना जो जानकारी आपने वाहन पोर्टल पर दी है वही देना है। उसके बाद आधार कार्ड, जीएसटी और इनकी आपको फोटो कॉपी भी लगानी होगी अगर जीएसटी आपने जीएसटी के ऊपर आप गाड़ी ले रहे हैं, या फिर अगर पर्सनल है तो आपको ये नहीं देना होगा। आधार नंबर और उसकी फ़ोटो लगानी होगी। अपनी पासपोर्ट साइज़ लगानी फ़ोटो होगी आपको। ये भी मैं आपको जैसे मैंने बताया ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। और आपके पास फॉर्म 20 पे जो आपने सिग्नेचर किए हैं, यानी कि जब आपने व्हीकल लिया था तो जो आपने साइन किए हैं उसकी फ़ोटो आपको, यानी कि साइन करके एक पेज पर फ़ोटो लेनी है आपको और वो फ़ोटो भी यहाँ पर अपलोड कर देनी है। वो फ़ोटो जब ये सारी चीज़ें आप अपलोड कर देंगे उसके बाद आप व्हीकल डिटेल्स पर आएंगे। जब ये डिटेल आप प्रेस कर देंगे इस तरीके का आपको मैसेज आएगा, आपको ओके पर क्लिक करना है। जो दूसरा इसका सेक्शन है यानी कि व्हीकल की जो डिटेल है उसमें कुछ डिटेल ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो जाएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं। फिर इस तरीके से व्हीकल डिटेल में आपको यहाँ पर आपकी गाड़ी का registration number, chassis number, engine number, registration date, ये सारी जानकारी आपको दिखेगी। आपको अब ये ध्यान रखना है कि ये सारी डिटेल्स आपको क्रॉस चेक करनी है, इसमें कोई गलती तो नहीं है। दूसरी बात, उसके बाद आपने अपनी यहाँ पर एलिजिबल स्कीम चुननी है और आपने बैटरी के साथ लिया है, विदाउट बैटरी लिया है, वो आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर विदाउट बैटरी है तो 50% सब्सिडी है, विद बैटरी है तो 100% सब्सिडी है। एक नंबर ऑफ व्हीकल्स तक, उसके बाद वो सब्सिडी का अमाउंट 15% के ऊपर आ जाता है। और यहाँ पर आपको अपनी आरसी का फ़ोटो अपलोड करना है, 1 MB से ज़्यादा की फाइल नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आप यहाँ पर save vehicle details and next पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगला जो सेक्शन है बैंक अकाउंट डिटेल्स का है। यहाँ पर आपका बैंक नेम, IFSC code और आपका अकाउंट होल्डर नेम, ये सारी जानकारी आपको देनी होगी। और यहाँ पर आपको फाइल सेलेक्ट करनी है, या तो आप अपने कैंसिल चेक की कॉपी या अपनी पासबुक की फोटो कॉपी अपलोड कर देंगे। और उसके बाद आप यहाँ पर save bank details and next पर जाएंगे। इस तरीके से उसके बाद आपको एक फाइनल एप्लीकेशन आपको अपनी पोर्टल पर दिखाई देगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें ex factory cost, subsidy amount सारा कुछ यहाँ पर आपको दिख जाएगा। बैंक अकाउंट डिटेल यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, डिक्लेरेशन और अप्लाई now पर क्लिक कर देना है। जब आप अप्लाई now पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, यानी कि जो आपका एक तरीके से आपने सब्सिडी के लिए अप्लाई किया उसका नंबर आपको मिलेगा, आपके मोबाइल पर भी वो आ जाएगा। और उसके बाद आप अगर एप्लीकेशन अप्रूव होती है तो विद इन 3 डेज यानी 3 दिन के अंदर अंदर, 3 वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको सब्सिडी आपके लिंक बैंक अकाउंट में मिल जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।